गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है थर्ड ऑफ मार्च 2023 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज फिर से हम लोग कुछ टॉपिक्स करने वाले हैं। कौन कौन से टॉपिक रहेंगे ब्रीफली देखते हैं, फिर चलेंगे डिटेल में। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में बहुत ही ज़बरदस्त एक लैंडमार्क डिसीजन यहाँ पे लिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और भैया ये जो जजमेंट है ना, ये आने वाले फ्यूचर में इंडिया में इलेक्शंस का पूरा सीन चेंज कर सकता है, बहुत ज़बरदस्त है। तो इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं। लक्षद्वीप आइलैंड के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से थोड़ा बहुत मैप वर्क हम यहाँ पे देखने वाले हैं। मिन्स्क अग्रीमेंट क्या है ये आपको मैं बताऊंगा, डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन सिर्फ मतलब, क्योंकि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है ना that Minsk agreement was recently in news, it is related to which of the following, इस तरह क्वेश्चन आ जाते हैं आजकल, तो उसको थोड़ा देखने वाले हैं। सेबी के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। इंडिया चाइना की मीटिंग होगी जी ट्वेंटी वाले पर्सपेक्टिव से, तो थोड़ा सा इसको देखेंगे, India China border issues and all that. ज़्यादा नहीं, ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से हल्का सा थोड़ा सा बस डिस्कशन करने वाले हैं। इंडिया श्रीलंका का जो सॉरी श्रीलंका का जो क्राइसिस चल रहा है, economic crisis, you know very well, तो उसके बारे में आज एक टैक्स सेक्शन दिया गया है, थोड़ा बहुत आपका रिवीजन हो जाएगा, तो इसको हम लोग थोड़ा देखने वाले हैं। ह्यूमन कैपिटल वाला जो एडिटोरियल आज काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो ये डेफिनेटली हम लोग करेंगे। यहाँ से जो है मेंस का आंसर भी लिख किया जा सकता है और कुछ एमसीक्यूज इंक्लूड किए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वाले टॉपिक से। चलिए तो लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक सबने करना है, कमेंट सेक्शन में भी अटेंडेंस देनी है, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, सलाम, नमस्ते, राधे श्याम, जो भी आपको लिखना है आराम से लिख सकते हो। आ, कई बच्चों के कई बार फ़ोन आते हैं, ईमेल आते हैं, कमेंट सेक्शंस में बच्चे लिखते हैं कि सर आ, पढ़ने लगते हैं, डीमोटिवेट हो जाते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगता, सर दुखने लगता है। भाई अगर आपका सर दुख रहा है, अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हो तो वो कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। आप UPSC के लिए तैयारी कर रहे हो जो कि दुनिया का टफेस्ट एग्ज़ाम है, तो आप आराम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो? टफेस्ट एग्जाम है तो आपको भी टफ बनना पड़ेगा ना, क्योंकि आप टफ नहीं बन रहे होगे तो कोई और टफ बन रहा है। लर्निंग हमेशा टफ होती है, लर्निंग एंजॉयबल नहीं होती है। हाँ, लर्निंग का जो आउटकम होता है वो बढ़िया होता है, क्योंकि लर्निंग आपसे डिसिप्लिन मांगती है, सेक्रीफाइस मांगती है। तो कोई ज़्यादा एक्सक्यूज़ मत दो, मेरे आज ये हो गया, सर में दर्द हो गया, आज इधर जाना है उधर जाना है, आज, आज इसकी शादी है, आज वहाँ शादी है, बर्थडे मनाना है। कोई बात नहीं, मनाते रहो। आप मनाओगे आप पीछे छूट जाओगे, रेस में कोई और आगे निकल जाएगा, क्योंकि कोई ना कोई तो मेहनत कर ही रहा है ना। आप नहीं करोगे तो कोई और कर लेगा, बात खत्म। तो मोटिवेशन मोटिवेशन बाहर से कुछ नहीं होता, आपके अंदर से आना चाहिए, ठीक है। उठो, काम करो डिसिप्लिन वाले तरीके से, रात को आराम से खा पी के सो जाओ, अगले दिन फिर उठो, फिर से वही काम करो। It's a complete repetition. Hard work करना है, पेशेंस रखना है, टाइम लगता है, ठीक है। चलो, opposition parties welcome Supreme Court verdict on the appointment of the election commissioner. देखिए आर्टिकल में अपने आप के पर्सपेक्टिव से बता देता हूँ। जब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, उनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है, ये आपको बहुत अच्छे से पता है, प्रेसिडेंट के द्वारा उनको अपॉइंट किया जाता है। प्रेसिडेंट मतलब गवर्नमेंट, अब प्रेसिडेंट खुद तो कुछ नहीं कर सकते, तो वो गवर्नमेंट के द्वारा ही किया जाता है।
हमारे पास एक इलेक्शन कमीशन एक्ट है 1991, ये कहता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो टेन्योर है वो 6 इयर्स होना चाहिए और एज 65 होना चाहिए, ठीक है, जो भी पहले आता है बेसिकली। लेकिन पिछले बहुत सालों में ये देखा जा रहा है कि ये चीज़ फॉलो नहीं की जा रही है। सरकार चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट ज़रूर करती है, लेकिन किसी को 1 साल के लिए, किसी को 1.5 साल के लिए, किसी को 10 महीने के लिए करती है, 6 साल के लिए करती ही नहीं है। देखिए यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ आपको। जो सरकार थी पहले, जो यूपीए की गवर्नमेंट थी, यूपीए की गवर्नमेंट जिसमें मनमोहन सिंह जी हमारे चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने अपने 10 साल के टेन्योर में 6 चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है चेंज किया। सिक्स, 6 साल में 6, तो समझ सकते हो एक डेढ़ साल का ही इनका टेन्योर रहा होगा। लेकिन जो उसके बाद गवर्नमेंट आई, अभी जो गवर्नमेंट चली एनडीए की गवर्नमेंट, एनडीए की गवर्नमेंट उनसे एक हाथ आगे निकल गई। उन्होंने अभी तक 7 सालों में 8 चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो है अपॉइंट कर दिया भाई, तो उनसे भी आगे निकल गए। तो यार ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन का क्या मतलब है अगर आप उसको फॉलो ही नहीं कर रहे हो? तो सरकार क्या करती है, उसके जो नियर डियर होते हैं उनको ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना देती है। जब वो इलेक्शन कंडक्ट कराते हैं तो आप कैसे उनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि फेयर होगा इलेक्शन? नहीं करा सकते ना। तो ये डेमोक्रेसी के ऊपर बहुत बड़ी जो है बात है, क्योंकि डेमोक्रेसी को अगर आपने इंटैक्ट रखना है, ज़िंदा रखना है, तो इलेक्शन कमिश्नर का इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो डर के काम करेंगे, फ्रीली काम नहीं कर पाएंगे, तो भाई कैसे काम चलेगा? ठीक है, ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। अब इसी चक्कर में जो है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है। सुप्रीम अभी तक सरकार करती थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट, अभी कोर्ट ने ये कह दिया है कि हम लोग एक पैनल बनाएंगे, ठीक है। उस पैनल के अंदर कौन-कौन होंगे? उसके अंदर होंगे prime minister, leader of opposition, या फिर जो अपोजिशन में पार्टी होती है जिसका लार्जेस्ट, अ, जो है वो, वो मतलब लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी होती है वो, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। ये तीन लोग होंगे, तीन लोग होंगे, ये पैनल बनेगा 3 लोगों का। ये एक किसी आदमी को चुनेंगे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनेगा, ठीक है। और जो मिनिमम टेन्योर है 6 इयर्स, वो भी कंप्लीट होना चाहिए, ऐसा कहा है सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली। अगर यह लागू हो गया, और वैसे हो ही जाएगा क्योंकि वर्डिक्ट दे दिया तो होगा। अब हमारे जो सीबीआई के डायरेक्टर हैं उनको भी इसी तरह से अपॉइंट किया जाता है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन।
सवाल कैसे आएगा? वो आपसे पूछेगा that which of the constitutional authorities have the criteria to remove proven misbehaviour और इनकैपेसिटी, ऐसे पूछेगा आपसे। मतलब इस बेसिस पे इनमें से किस किस अथॉरिटी को रिमूव किया जा सकता है। वो आपको बोलेगा कैग, सुप्रीम कोर्ट के जज, चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर सीबीआई के डायरेक्टर। अब आपको बताना है 1 एंड 2, 2 एंड 3, 3 एंड 4, इस तरह के सवाल आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। टफ सवाल है, आसान नहीं है। एग्जाम में बैठ के चीज़ें याद नहीं आती हैं, तो इसलिए कहता हूँ जो चीज़ आप पढ़ो उसको बार बार रिवाइज करो ताकि आपके दिमाग में वो बैठ जाए। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। Ornamental fish aquaculture to help women in the Lakshadweep island. Lakshadweep island की अगर हम लोग बात करें तो सरकार वहाँ पे, वहाँ के जो लोग हैं उनके जो है इनकम को थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहती है। तो लक्षद्वीप है भाई, क्योंकि एक तो आइलैंड, आइलैंड जो है वो है यूटी है हमारी, तो चारों तरफ ही जहाँ पे ओशन वाटर है, तो डेफिनेटली हम लोग कुछ ऐसा ही जुगाड़। अब यहाँ पे आप लोगों को ये तो नहीं कह सकते खेती बाड़ी करो जाके, आप यहाँ पे ये तो नहीं कह सकते मैन्युफैक्चरिंग करो, क्योंकि इतना स्कोप वहाँ पे है नहीं। तो स्कोप वही है जो कि ब्लू इकोनॉमी के आसपास घूमता है, मतलब वाटर के आसपास घूमता है। तो इन्होंने क्या किया है, एक community based ornamental fish aquaculture किया है, ठीक है, फिश एक्वाकल्चर।
इसमें क्या होगा, कुछ स्पेशल तरह की फिशेज होती हैं उनको कल्टीवेट किया जाएगा और फिर बाद में उनको जो है ऑर्नामेंटल पर्पज़ के लिए जो है यूज़ किया जाता है अलग अलग तरीके से। ठीक है, कुछ मोती वोती निकलते होंगे कहीं से या कुछ ना कुछ रहता होगा, वो सब यहाँ पे किया जाएगा। तो अभी 82 लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है उसमें, जिसमें से 77 जो है वो वीमेन है, इसको इनको सेलेक्ट किया गया है। उनको बहुत सारा नो चीज़ें हम लोगों ने दी हैं अभी सरकार ने, बेसिकली एरिएशन ट्यूब्स वगैरह, stones, hand net and all that, ये सब आपको याद नहीं करना है, ठीक है, ऐसे फालतू की चीज़ है, बस आपको एग्जाम्पल देने के लिए काम आ सकता है। जैसे मान लो अगर मेंस में क्वेश्चन इस तरह से आ गया, that discuss the steps taken by the government to increase the income of the tribal population और the backward you know backward part of the society, इस तरह का क्वेश्चन अगर आपके पास आ जाता है तो आप एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे दे सकते हो कि भाई इस रिसेंटली सरकार ने fish aquaculture increase their income, ठीक है, इस तरह का सवाल आपसे पूछा जा सकता है। लक्षद्वीप के बारे में आपको बता दूं, देखिए इंडिया में दो आइलैंड ग्रुप हैं, एक अंडमान आइलैंड ग्रुप है, एक लक्षद्वीप आइलैंड ग्रुप है। दोनों की फॉर्मेशन बिल्कुल अलग है। अंडमान जो आइलैंड ग्रुप है वो टेक्टोनिक एक्टिविटी से बना है, ठीक है, जहां पे अपनी सुंडा प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है वो कन्वर्ज करती है। ये लक्षद्वीप जो आइलैंड है बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बना, ये कोरल आइलैंड है, ठीक है, बिल्कुल अलग है। लक्षद्वीप आइलैंड में के अंदर जो है टोटल 36 आइलैंड्स होते हैं। हालांकि लक्ष्य का, लक्ष का मतलब होता है एक लाख, एक संस्कृत वर्ड है लक्षद्वीप, द्वीप मतलब आइलैंड और लख मतलब एक लाख। हालांकि एक लाख यहाँ पे है नहीं, only 36 islands are there. Total area हो 36 स्क्वायर किलोमीटर। इसमें मेजरली तीन आइलैंड ग्रुप हैं, अमनदीवी, लक्षद्वीप और मिनिकोय। मिनिकोय आप नीचे सबसे नीचे देख सकते हो, ये मिनिकोय है, ठीक है। और अगर आप देखो तो दिस इज द कैपिटल, ठीक है। तो ये लक्षद्वीप आइलैंड है, ऊपर अमनदीवी आइलैंड है। तो वन, टू और थ्री, ये तीन ग्रुप हैं, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। ये देखिए नाइन डिग्री चैनल है। नाइन डिग्री चैनल क्या करता है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है नाइन डिग्री चैनल मिनिकोय को लक्षद्वीप मेन से अलग करता है, ठीक है। तो ये है मिनिकोय और ये, ये है अपना मेन आइलैंड, दोनों के बीच में आता है नाइन डिग्री चैनल। ये नाइन डिग्री चैनल क्या है, actually it is nothing but the nine degree latitude, है ना, लैटिट्यूड होता है हमारा नाइन डिग्री चैनल। उसके बाद हमारा आता है eight degree channel. Eight degree channel किस किस को सेपरेट करता है, मिनिकोय को और मालदीव को। इससे नीचे मालदीव पड़ता है, ठीक है, जहाँ पे लोग छुट्टियाँ वगैरह मनाने जाते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको जो है आइडिया होना चाहिए, हल्का फुल्का सा। उसके बाद वहाँ पे एक पिट्टी आइलैंड है, पिट्टी आइलैंड। पिट्टी आइलैंड के ऊपर एक बर्ड सेंचुरी भी है, क्योंकि बर्ड के लिए जो है काफ़ी फेमस माना जाता है ये। तो बस थोड़ा बहुत आपको इतना आइडिया होना चाहिए, इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। Divisions between the West, Russia China derail a joint statement at the G twenty meeting. देखिए जॉइंट स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है। देखिए अभी इंडिया जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है, तो मेहन मेहमान नवाजी तो हमें ही करनी है भाई, और हमारे मेहमानों के बीच में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, तो सोच के देखिए, घर में हमारे शादी है, मेहमान हमारे यहाँ पे आए हैं और मेहमान आपस में ही झगड़ रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं मेरा ही फेलियर है ना।
तो वो लोग ना झगड़ें उसके लिए एफर्ट भी मुझे ही करने पड़ेंगे। इस समय हमारे मेहमानों के बीच में दो ग्रुप बन गए हैं, एक ग्रुप है यूएसए यूरोप वाला और एक ग्रुप है रशिया और चाइना वाला, और बीच में फंस गए हैं हम जो होस्टिंग कर रहे हैं जी ट्वेंटी की। अब हम लोगों को इनको भी कन्विंस करना है, इनको भी कन्विंस करना है कि भाई साहब थोड़ा सा हल्का सा यू नो अग्रीमेंट वगैरह कर लो यार, जॉइंट स्टेटमेंट दे दो यार, लेकिन वो दे नहीं रहे हैं, आपस में खींचे चले जा रहे हैं। तो इंडिया वाले जितने भी ग्रुप्स हैं वो अभी नेगोशिएशन के ऊपर नेगोशिएशन किए जा रहे हैं ताकि कुछ ना कुछ एक कॉमन ग्राउंड निकाल सकें, ताकि जॉइंट स्टेटमेंट दे सकें। अ, बाली डिक्लेरेशन भी ऐसा ही हुआ था, बाली डिक्लेरेशन में कोई जॉइंट स्टेटमेंट नहीं हुआ था। लेट्स होप कि इस बार जॉइंट स्टेटमेंट हो, क्योंकि इंडिया की दोनों ग्रुप के साथ पटती है भाई। देखो चाइना के साथ तो खैर नहीं पटती, लेकिन रशिया के साथ तो हमारी अच्छी खासी बनती है। तो थोड़ा सा उनको रिक्वेस्ट करेंगे आप आ जाइए, थोड़ा यूएसए के साथ बोलेंगे, यूरोप वालों को बोलेंगे, क्योंकि बाइक बाय, जो बाली डिक्लेरेशन है डेढ़ दो साल पहले हुआ था, तब तो रशिया यूक्रेन क्राइसिस नहीं चल रहा था, उसके बावजूद भी जॉइंट स्टेटमेंट नहीं आया था। और अब तो भैया रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है, दुनिया पूरी बदल गई है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे होने वाली हैं, ठीक है। तो एक तो थोड़ा सा आपको ये आइडिया होना चाहिए। उसके अलावा एक अग्रीमेंट के देखिए, क्योंकि न्यू जो स्टार्ट ट्रीटी है रशिया और यूएसए के बीच में वो भी ख़त्म हो चुकी है। एक अग्रीमेंट हुआ था कुछ साल पहले जिसे कहा जाता है मिन्स्क अग्रीमेंट, मिन्स्क, उसके बारे में भी इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है दैट रशिया ने डिक्लाइन कर दिया गया है, कर दिया है मिन्स्क अग्रीमेंट को मानने से। ये मिन्स्क अग्रीमेंट क्या आपसे पूछा जा सकता है। देखिए थोड़ा आपको बताता चलूँ मिन्स्क अग्रीमेंट है क्या। आ, हमें अच्छे से पता है कि जो यूक्रेन, यूक्रेन का जो ईस्टर्न वाला हिस्सा है, जहाँ पे, जहाँ पे दो, जो है दोनेत्स्क, कहाँ गया ये, ये रहा, जहाँ पे दोनेत्स्क आता है, लुहांस्क आता है, इस टेरिटरी के अंदर already Russian supported rebel groups रहते हैं जो कि लगातार यूक्रेन की गवर्नमेंट के साथ लड़ाई कर रहे थे और इनको रशिया का पूरा सपोर्ट था। तो ये जो इस हिस्सा है यूक्रेन का, ये ऑलरेडी काफ़ी डिस्टर्ब चल रहा था काफ़ी सालों से। तो यहाँ पे शांति बनी रहे उसके लिए एक मिन्स्क अग्रीमेंट किया गया था। मिन्स्क जो है बेलारूस की कैपिटल है और उस अग्रीमेंट के अंदर जो है रशिया भी आया था, उस अग्रीमेंट के अंदर जो है यहाँ वाले लीडर्स भी आए थे, फ्रांस वाले भी आए थे, कई सारे लोग आए थे, यूएसए वाले भी आए थे, जर्मनी, रशिया, ये सब आए थे। तो इन्होंने सीज फायर किया था, ठीक है, कि भैया हम लोग यहाँ पे झगड़ा नहीं करेंगे। रशिया ने मिन्स्क अग्रीमेंट को मानने से उस समय पे भी मना कर दिया था। रशिया का ये कहना था कि भैया मैं तो यहाँ पे डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं कर रहा हूँ, तो मुझे काहे आप इसमें घसीट रहे हो। बट फिर भी Russia respected the Minsk agreement at that point of time और थोड़े समय के लिए there was cease fire in this particular area. लेकिन अब ये 2014-15 की बात है, तो इस तक इस इतना काफ़ी है आपके लिए मिन्स्क अग्रीमेंट में जाने में। वो आपको डिटेल नहीं पूछेगा, मिन्स्क अग्रीमेंट की डिटेल बताओ, इतना फालतू नहीं है UPSC के पास टाइम, क्योंकि इंडिया का यहाँ से कोई लेना देना नहीं है।
ये सिर्फ एक वर्ल्ड न्यूज़ है, आपको थोड़ा पता होना चाहिए। ये एरिया वाइज थोड़ा सा Prelims के पर्सपेक्टिव से देखिए, ये सी ऑफ अजोव है, ये ब्लैक सी है, इसके नॉर्थ में अंदर कौन कौन सी टेरिटरीज आती हैं, ठीक है, सी ऑफ अजोव के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं इसको जो सराउंड करती हैं, जो दोनेत्स्क जो ये स्टेट है, पर्टिकुलर प्रोविंस है, इसको कौन कौन से प्रोविंस जो है वो सराउंड करते हैं। जियोग्राफी के पर्सपेक्टिव से यस हम लोग इसको डेफिनेटली कर सकते हैं। मिन्स्क अग्रीमेंट जो है वो, अ, किस चीज़ से रिलेटेड है, इतना आपको पता होना चाहिए ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से। जो आप जो मैप वर्क करते हो, आपका जो एटलस वगैरह है, उसमें आप सारी इन्फॉर्मेशन ऐड कर सकते हो, ठीक है। जैसे क्रीमिया है तो क्रीमिया कौन कौन से सीज को जो है वो टच करता है, थोड़ी बहुत इस तरह की चीज़ें पूछ लेता आपसे वो। जैसे last year there was this question about Afghanistan, Afghanistan तो भैया न्यूज़ में था ही तालिबान की वजह से, तो उन्होंने पूछ लिया था कि इनमें से कौन सी कंट्री जो है तालिबान के नॉर्थ में आती हैं। और जिसने मैप वर्क अच्छे से किया होगा वो क्वेश्चन निकाल के ले चला जाएगा, अदरवाइज तो नहीं है ना। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आपको देखनी रहती हैं कि किस टॉपिक में से किस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। अगर आपने ये आइडिया लगा लिया तो फिर आराम से हैंडल कर सकते हो। Uh, Supreme Court forms expert panel to probe any regulatory failure on the Adani group. तो भैया अडानी ग्रुप में जो है भैया लाखों लोगों का पैसा डूब गया है, ठीक है। तो अब इन्वेस्टर्स जो हैं उनका टेक केयर करना किसका काम है? सेबी का काम है, है ना। और आम जनता है क्योंकि, तो सुप्रीम कोर्ट भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती ही है, यस, कि भाई जनता को जस्टिस मिले, जनता के साथ कुछ गलत ना हो। तो सेबी अपनी तरफ से तो इन्वेस्टिगेशन कर रही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम लोग भी एक पैनल बनाएंगे, और एक्चुअली वो पैनल बना दिया गया है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं, अ, मिस्टर अभय मनोहर सापरे, ठीक है। इनके, अ, you know chairmanship में एक, अ, कमेटी बनाई गई है, पैनल बनाया गया है। अभी ये लोग इस पूरे मामले को देखने वाले हैं कि क्या एक्चुअली में अडानी ग्रुप कुछ गलत कर रहा था, नहीं कर रहा था, सेबी कहाँ फेल हो गया, फेल हुआ भी है कि नहीं हुआ है, इस तरह के बहुत सारे सवाल इस पैनल के द्वारा जो है वो दिए जाने वाले हैं। तो they are going to do एक डिटेल्ड रिसर्च। तो सेबी वगैरह के बारे में आपको बहुत अच्छे से पता है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1992 के अंदर स्टैब्लिश की गई थी, क्योंकि आपको पता ही है 1991 में इंडिया की इकॉनमी ओपन हो गई थी, स्टॉक मार्केट ओपन कर दिया गया था, बहुत सारा एफडीआई आने लगा, तो अगले साल ही सरकार ने इसको स्टैट्यूटरी बॉडी बना दिया था, ठीक है। उससे पहले it was a non statutory body. Power functions क्या है आपको अच्छे से पता है, इसे क्वासी लेजिस्लेटिव बॉडी होती है, बहुत सारी पावर इसको दी गई हैं। ये किसी, अ, को जाके जो है सर्च कर सकता है, सीजर कर सकता है, किसी को भी, अ, नोटिस इशू कर सकता है। अ, जो इंडिया के इन्वेस्टर्स हैं उसको प्रोटेक्ट करने की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सेबी की होती है। लेकिन सेबी ने ठीक काम शायद नहीं किया होगा, तभी अडानी ग्रुप की ये हालत हुई है। खैर वो तो रिसर्च में पता चलेगा क्या होगा क्या नहीं होगा। Anyways, India China discuss L A C situation as the Jaishankar meet counterpart Qin. तो भैया ये जो मिस्टर क्विन है वो चाइना के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, जैसे हमारे जयशंकर जी हैं। अ, तो जी ट्वेंटी में तो you know सबको आना ही पड़ता है, और चाइना भी जी ट्वेंटी का बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है।
तो दोनों मिले, बैठे, बातचीत किया, चाय पानी पिया, समोसा खाया। तो उसके ऊपर फिर उन्होंने बॉर्डर जो है इशू को जो है डिस्कस किया। इंडिया चाइना की जहाँ तक बॉर्डर की बात है तो उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहले वाले को बोलते हैं वेस्टर्न सेक्टर, दूसरे वाले को बोलते हैं सेंट्रल सेक्टर, तीसरे को बोलते हैं external eastern sector. Eastern sector में अपना जो है सिक्किम आता है, अरुणाचल प्रदेश आता है। सेंट्रल सेक्टर में हिमाचल और उत्तराखंड आता है। वेस्टर्न सेक्टर में आपका अक्साई चीन वाला जो जे एंड के वाला पार्ट आता है, ठीक है, लद्दाख वाला बेसिकली जो पार्ट आता है। तो वेस्टर्न सेक्टर और ईस्टर्न सेक्टर में काफ़ी डिस्टर्बेंस रहती है क्योंकि यहाँ का जो बॉर्डर एरिया है वो चाइना उसको रिकॉग्नाइज नहीं करता है। इस सेंट्रल सेक्टर जो है वो अच्छे से डिमार्केटेड है, तो यहाँ पे कोई ज़्यादा दिक्कत अपने को है नहीं, ठीक है। तो उसके बारे में ये तो बातचीत थोड़ा बहुत करेंगे नहीं करेंगे, लेट्स सी क्या रहने वाला है, ठीक है। तो इंडिया चाइना के बीच में जो लाइन है, एक को बोला जाता है जॉनसन लाइन और एक को कहा जाता है मैकडोनल्ड लाइन, ठीक है, मैकडोनल्ड लाइन कहा जाता है, मैकमोहन एंड ऑल दैट, ठीक है। तो उसको चाइना नहीं मानता, मैकडोनल्ड लाइन को चाइना नहीं मानता है। अकॉर्डिंग टू मैकडोनल्ड लाइन उसमें अक्साई चीन, देखो China stand it marks Aksai Chin as is Chinese territory. Johnson line के अंदर India accepted demarcation and it marks, देखो दोनों में फर्क है। जॉनसन लाइन जो है और मैकडोनल्ड लाइन है, as per Johnson line Aksai Chin को इंडिया का पार्ट दिखाया गया है, एज पर मैकडोनल्ड लाइन, ठीक है, वो अक्साई चीन को चाइना का पार्ट दिखाया गया है, जो कि ये चाइना एक्सेप्ट करता है, इंडिया इसको एक्सेप्ट करता है। तो दोनों के बीच में इस तरह के इशू चल रहे हैं भाई, ठीक है। और you know very well 1962 में हमारे बीच में वॉर हुआ था, वो सारी चीज़ें हुई, Aksai Chin is held by China unfortunately, ठीक है। मैकमोहन लाइन को भी चाइना एक्सेप्ट नहीं करता है क्योंकि मैकमोहन लाइन के अकॉर्डिंग अरुणाचल प्रदेश इंडिया की पार्ट है, बट अरुणाचल प्रदेश को वो लोग भी अपना पार्ट मानते हैं। खैर पार्ट मानने से क्या होता है, उसे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, जो हमारा है हमारा है, ठीक है। चलिए, the aftermath of aftermath of Russia और श्रीलंका इकोनॉमी। आफ्टर मैथ का मतलब होता है रिजल्ट, आउटकम, ठीक है। आफ्टर मैथ मतलब इसके बाद में क्या होगा, the aftermath of Sri Lanka economy crash. तो भाई हमें पता ही है पहले से कि श्रीलंका की जो हालत हो रही है या हो चुकी है, आगे भी हो ही रही है बेचारों की, तो एक ही सॉल्यूशन नज़र आता है, I M F, I M F, I M F. जब लोग प्रोटेस्ट करते हैं सड़कों के ऊपर तो एक ही आवाज़ आती है, I M F, I M F, I M F, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे चल रहा है बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस। यही हालत इंडिया की नाइनटीन नाइन्टीज़ में हो चुकी थी, उसे भी बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस ही कहा जाता है। मतलब जब आपके पास फॉरेन करेंसी ख़त्म हो जाती है उसे कहा जाता है balance of payment crisis. Sri Lanka के अंदर भी यही चल रहा है, है ना। मास प्रोटेस्ट हो रहे हैं, बिजली के कट लग रहे हैं, होटलों में पानी नहीं है, हालत बड़ी ख़राब है भैया। तो उसकी वजह से श्रीलंका आईएमएफ के साथ डील कर रहा था कि भैया हमें पैसा दे दो। कितना पैसा? ज़्यादा पैसा भी नहीं है, 2.9 बिलियन का। इतना तो हमारे मुकेश अंबानी की जो है वो पॉकेट मनी है एक साल भर की। इतना पैसा मांग रहे हैं, क्या इतने में उनका काम चल जाएगा? मे बी मे नोट भी, वो तो बाद में देखने वाली बात है, लेकिन फिलहाल तो इतने पैकेज की बात हो रही है, लेकिन आईएमएफ इतना पैकेज भी नहीं दे रहा, क्योंकि आपको अच्छे से पता है इंडिया वाला हालत आपने देख लिया था, बिना टर्म्स एंड कंडीशन के आईएमएफ आपको पैसा नहीं देता है। आईएमएफ के टर्म्स एंड कंडीशन में सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट जो कंडीशन होती है वो होती है कि भैया फालतू का खर्चा रोकिए, इसे कहते हैं ऑस्टेरिटी मेजर्स, क्योंकि सरकारें बहुत ज़्यादा फालतू का खर्चा करती है। अगर देसी भाषा में बोलूँ तो इसे कहेंगे रेवड़ी कल्चर। एज पर आईएमएफ रेवड़ी कल्चर इज फालतू का खर्चा। हम लोग रेवड़ी कल्चर को कहते हैं वेलफेयर मेजर्स, वो लोग कहते हैं कि नहीं ये फालतू का खर्चा है, तो जो सब्सिडियाँ होती हैं उसको रिड्यूस करो, जो फ्री में लोगों को सर्विस दी जाती है उसको रिड्यूस करो, ताकि फालतू का खर्चा बचे, सरकार के पास जो है फॉरेन करेंसी बची रहे। ये जो है पूरा मामला होता है। आईएमएफ की दूसरी कंडीशन ये है श्रीलंका के ऊपर कि भैया आपके जो क्रेडिटर्स हैं चाइना, जापान और इंडिया, इनकी अश्योरेंस भी मुझे चाहिए। इंडिया ने ऑलरेडी अपनी इंश्योरेंस दे दिया है, जापान ने भी दे दिया है, चाइना ने आईएमएफ को अभी तक अपनी इंश्योरेंस रिटर्न में नहीं दिया है। क्यों नहीं दिया है वो चाइना को ही जाने भाई, ठीक है, जो भी है नहीं है। ये जो है पूरा मामला बनता है। तो ये जो 2.9 बिलियन डॉलर दिया जाएगा, ये दिया जाएगा एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के द्वारा। ऑलरेडी UPSC 2020 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी। तो ये छोटी छोटी टर्म है ना, यहाँ से सवाल आते हैं एग्जाम में, तो इनको इग्नोर नहीं करना है बच्चों। अगर आपको नई टर्म देखने को मिले, ये मैकेनिज्म होता है आईएमएफ का जो कि पैसा देता है उन कंट्रीज़ को जहाँ पे बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस चल रहा है। तो इतना ही क्वेश्चन आया था, आसान क्वेश्चन था, लेकिन मोस्टली बच्चे गलत करके आएंगे क्योंकि चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। खैर, तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। उसके अलावा इंडिया, चाइना, जापान के अलावा वर्ल्ड बैंक भी चाइना की हेल्प कर सकता है, एशियन डेवलपमेंट भी चाइना की हेल्प कर सकता है, लेकिन ये लोग तभी हेल्प करेंगे जब आईएमएफ हेल्प करेगा, क्योंकि जब आईएमएफ किसी कंट्री की हेल्प कर देता है ना, तो दुनिया भर में जो क्रेडिटर्स होते हैं उनकी नज़रों में उस कंट्री की वैल्यू थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है। ठीक है, शायद यहाँ पे भी कुछ ना कुछ इस तरह का माहौल बनेगा। आ, पिछले पंद्रह सालों से चाइना भाई श्रीलंका भयंकर तरीके से जो है लोन लिए जा रहा था, लोगों को फ्री में सर्विस दिए जा रहा था, लेकिन एक दिन तो आपका घड़ा फूटेगा। कितना वेलफेयर दे दोगे आप? एजुकेशन फ्री दे रहे हो, सिलेंडर फ्री दे रहे हो, है ना, आप बिजलियाँ, आप बिजली आप बिजली आप फ्री में दे रहे हो, जो बसों का किराया होता है वीमेन वाला वो आप फ्री में दे रहे हो। चाइना में मोस्टली चीज़ें सरकार की तरफ से फ्री दी जाती हैं। चाइना इज़ अ श्रीलंका में, sorry, Sri Lanka is a completely completely welfare state. Income नहीं है लोगों की, सरकार जो है लोन लेती है, पैसा फ्री में देती है, लोन लेती है फ्री में। अरे भाई ऐसे तो काम थोड़ी ना चलता है। तो उनका जो सेक्टर है एक्सपोर्ट सेक्टर, वो कुछ खास चीज़ों के ऊपर ही डिपेंड किया करता था, लेकिन पेंडेमिक से उनमें उसकी हवा निकल गई। पेंडेमिक में उनको पता चल गया कि भाई हमें इतना फालतू खर्चा नहीं करना चाहिए था। करप्शन भी बहुत ज़्यादा है श्रीलंका के अंदर, तो जो जो पिछले भाई साहब थे वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट थे, ठीक है, राजपक्षा जी, उनका तो पूरा परिवार ही मतलब छोटे से मतलब बच्चा अठारह साल का होता है वो पॉलिटिक्स में आ जाता है, उसको किसी ना किसी डिपार्टमेंट में सेट कर देते हैं, उनकी पूरी फैमिली सेट है, पूरा खानदान सेट है, ठीक है, तीन चार भाई हैं, सब सेट हैं, उनकी बीवियाँ, उनके बच्चे, भतीजे, चाचे, ताए सब सेट हो जाते हैं उनके। तो करप्शन बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल वहाँ पे है, तो इसको भी तो रोकना है ना। ऑस्टेरिटी मेजर वगैरह का मैंने आपको बता ही दिया, जो जिस तरह की चीज़ें रहती हैं। फूड इनसिक्योरिटी भैया, एग, फिश, मीट, दूध सब कुछ बहुत महंगा हुआ पड़ा है, तो ये इसकी वजह से क्या होगा, माल न्यूट्रिशन वाली समस्याएं हैं, है ना, बच्चों को प्रॉपर तरीके से खाना नहीं मिलता है, पॉवर्टी बहुत ज़्यादा हो गई है, हंगर क्राइसिस भी वहाँ पे आने के काफ़ी चांसेस हो गए हैं। तो ये चीज़ें जो है इस समय वहाँ पे चल रही हैं। अभी लोकल इलेक्शन होने वाले थे, लोकल इलेक्शन भी वहाँ पे नहीं हो पाए। अच्छा, एक मज़े की बात देखिए, लोकल इलेक्शन नहीं करवाए सरकार ने ये कह के कि हमारे पास पैसा नहीं है। अभी कुछ हफ्ते पहले चाइना का फाउंडेशन डे मनाया गया, जिसके ऊपर कहा जाता है कि उन्होंने 500 मिलियन डॉलर से ज़्यादा पैसा खर्च कर दिया। अपना जन्मदिन मनाया श्रीलंका ने, 500 मिलियन डॉलर खर्च कर दिए, जबकि इलेक्शन नहीं करवाए। क्योंकि डेमोक्रेसी क्या है भाई, डेमोक्रेसी तो वेट कर लेगी, लेकिन बर्थडे मनाना चाहिए। तो इसके ऊपर भी काफ़ी क्रिटिसिज्म हो रहा है चाइना का और श्रीलंका का। मुंह से मेरे बार बार चाइना निकलता है <laughs> खैर वो सारी चीज़ें अलग हैं। अभी पिछले ये देखा गया है श्रीलंका के अंदर कि गिनी कोफिशिएंट, देखिए एक और टर्म यहाँ पे यूज़ हुई है बड़ी शानदार, गिनी कोफिशिएंट जो है वो भी इंक्रीज हुआ है। दोस्तों गिनी कोफिशिएंट जो है वो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन मेजर करता है। अगर किसी कंट्री में इनकम गिनी एफिशिएंट ज़्यादा होता है तो इसका मतलब वहाँ पे इनइक्वालिटी ज़्यादा है, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा गूगल करें, जाके पढ़ें, आपको मज़ा आएगा करने में, ठीक है। तो गिनी कोफिशिएंट, एक्सटेंडेड फैसिलिटी वगैरह दो तीन टर्म यहाँ पे यूज़ की गई हैं, balance of payment crisis and all that. तो मैं तो आपको यही बोलता हूँ हमेशा से, जब तक आपको इकोनॉमी के बेसिक फंडे समझ में नहीं आते हैं, बेसिक टर्म समझ में नहीं आती है, तब तक इकोनॉमी का आर्टिकल पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। कुछ बच्चे होते हैं UPSC की तैयारी करने आते हैं, पहले ही दिन इकोनॉमी का आर्टिकल पढ़ना शुरू कर देते हैं, समझ में उनको आता नहीं, फिर डिस्करेज हो जाते हैं। ऐसा मत किया करो, इकोनॉमी के आर्टिकल टर्म्स के बिना समझ नहीं आते। तो या तो आप आर्टिकल पढ़ना शुरू करते हो, टर्म को तुरंत गूगल पे खोजो, एक नोटबुक अपनी बना के रखो जिसके अंदर सारी टर्म्स का मतलब होना चाहिए आपकी खुद की लैंग्वेज के अंदर, या फिर अगर आप क्लासेस वगैरह कर रहे हो तो पहले इकोनॉमी की बेसिक चीज़ें समझ लो, एनसीईआरटी वगैरह कम से कम पढ़ लो, तब जाके न्यूज़पेपर के आर्टिकल पढ़ो, ठीक है। अदरवाइज तो समझ में आएगा नहीं, कोई मतलब नहीं है उस चीज़ का। चलिए, South Asia's human capital is the is the resilience it needs. Human capital क्या होता है? एक तो हमारी नॉर्मल कैपिटल होती है जिसमें लैंड हो गया, लेबर हो गया, पैसा हो गया, मशीन हो गया, वो सब हमारी एक कैपिटल होती है। ह्यूमन कैपिटल का मतलब क्या होता है? ह्यूमन कैपिटल मतलब ऐसे ह्यूमन जो प्रोडक्टिव होते हैं, वो हमारी कैपिटल है। क्या सारे ह्यूमन कैपिटल होते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। हर ह्यूमन की कैपेसिटी अलग अलग होती है।
कोई ज़्यादा स्किल्ड होता है, ज़्यादा एजुकेटेड होता है, तो वो एक ज़्यादा बेटर ह्यूमन कैपिटल होता है। एक अनस्किल्ड होता है, एजुकेटेड भी नहीं होता है, तो उसकी वैल्यू उतनी ज़्यादा नहीं होती है। तो ह्यूमन कैपिटल का मतलब होता है इकोनॉमी, ये इकोनॉमिक टर्म है, सोशल टर्म नहीं है, it's a economic term. Human capital का मतलब होता है economic value of a workers experience and skills. इसमें आपकी intelligence, training, education, skill, health, ये सब कुछ मेजर किया जाता है, उसे बोलते हैं ह्यूमन कैपिटल। ये एक इनटेंजिबल एसेट है, मतलब आप इसको देख नहीं सकते, मेजर नहीं कर सकते। अब मैं कितना इंटेलिजेंट हूँ आप इसको मेजर नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हो, तो इसलिए इसे इनटेंजिबल एसेट कहा जाता है। और ये कंपनी की बैलेंस शीट में नहीं होता है। कंपनी की बैलेंस शीट में क्या होता है? इनकम और एक्सपेंडिचर, ये थोड़ी ना होता है। तो human capital capital concept, the human capital recognises that not all labour is equal. मैंने आपको पहले ही बताया, सारी लेबर इक्वल नहीं होती हैं, ठीक है। किसी कोई ज़्यादा एजुकेटेड होता है, ज़्यादा स्किल्ड होता है, इसलिए बार बार कंपनी जो हैं वो अपने एम्प्लॉयज़ को स्किल प्रोवाइड करवाती हैं ताकि ज़्यादा अच्छा बेटर ह्यूमन कैपिटल वहाँ पे हो सके। अब ये तो हो गया कंपनी के पर्सपेक्टिव से, कंट्री के पर्सपेक्टिव से क्या होगा? तो जो जनता होती है, पॉपुलेशन, आप मैं होते हैं, हम कितना एजुकेटेड हैं, हम कितना स्किल्ड हैं, उसे हम लोग ह्यूमन कैपिटल कहते हैं किसी भी कंट्री की। तो आर्टिकल ये कहता है कि अगर किसी भी कंट्री को रेजिलियंस बनना है तो उसको अपने ह्यूमन कैपिटल के अंदर इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। देखिए, शुरुआत इसने बहुत अच्छे से करी कि पिछले दो तीन साल ना यार पूरी दुनिया के लिए अच्छे नहीं निकले, है ना। पहले कोविड का पेंडेमिक आ गया, फिर इन्फ्लेशन वगैरह का इकोनॉमिक दिक्कतें हो गई, फिर एक्सट्रीम वेदर कंडीशन भी आ गई, कहीं पे फ्लड आ रही है, कहीं पे यू नो, फॉरेस्ट फायर वगैरह हो रहा है, अच्छे नहीं निकले। अब सोचने की बात है, जब क्राइसिस आता है तो सबसे ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट किसके ऊपर पड़ता है? जो गरीब है, जो बैकवर्ड है, जिसके पास साधन नहीं है। साउथ एशिया की बात इन्होंने यहाँ पे कर रहे हैं। हालांकि पूरी दुनिया के ऊपर इम्पैक्ट पड़ा है, लेकिन साउथ एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है। मिलियंस ऑफ लोग पेंडेमिक के में बेचारे अपनी जान दे के चले गए कोविड नाइन्टीन के दौरान। इसीलिए साउथ एशिया को चाहिए कि वो नॉलेज, स्किल, हेल्थ इनके अंदर खर्च करे, बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग करते नहीं हैं, अनफॉर्चुनेटली नहीं करते हैं। कंपैरिजन करके बताऊं आपको, देखिए लिखा हुआ इसके अंदर बहुत शानदार। जब हम लोग डेवलपिंग कंट्री की बात करते हैं तो हमारी जीडीपी का सिर्फ और सिर्फ वन परसेंट हम लोग हेल्थ पे खर्चा करते हैं, ओनली टू पॉइंट फाइव परसेंट हम लोग एजुकेशन पे खर्चा करते हैं। As compare to South Asia, जो डेवलप्ड कंट्री है, इनके यूरोपियन कंट्री हैं, वो फाइव पॉइंट नाइन परसेंट हेल्थ पे खर्चा करती हैं और थ्री पॉइंट सेवन परसेंट एजुकेशन पे खर्चा करती हैं। और फ़र्क आप साफ-साफ देख सकते हो। इनोवेशन वहाँ बेटर है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग वहाँ पे बेटर है, लोगों की हेल्थ वहाँ पे बेटर है। भाई जैसा खर्चा करोगे तो वैसा आउटकम भी नज़र आएगा ना, तो साफ साफ आउटकम यहाँ पे नज़र आ ही रहा है, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें जो इस आर्टिकल के अंदर बताई गई हैं। अगर थोड़ा सा आप और देखें इस आर्टिकल में अंदर, आई थिंक ये थोड़ा फ्रीज हो गया, let me share the screen again, just एक मिनट दो मुझे, ठीक है। अगर आप उसके अलावा भी यहाँ पे देखें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आप माल न्यूट्रिशन की बात करते हो, आप जो है मैटरनल मोर्टेलिटी की बात करते हो, ठीक है, इन, इन सारे केस में भी साउथ एशिया की हालत काफ़ी ख़राब है as compare to other countries. 35 million लोग जो हैं वो कोविड नाइन्टीन की वजह से एक्सट्रीम पॉवर्टी में चले गए, एक्सट्रीम पॉवर्टी में चले गए। एजुकेशन की बात करें तो यहाँ पे तो और भी हालत ख़राब है। पेंडेमिक की वजह से यूरोप के अंदर schools they were closed for 141 days, सिर्फ 140 दिन के लिए बंद थे, जबकि साउथ एशिया में स्कूल 225 डेज के लिए बंद थे। बहुत ज़्यादा फर्क है। कहीं कहीं जगह पे तो साउथ एशिया में स्कूल डेढ़ साल से बंद थे भाई, 18 महीने से स्कूल टोटली बंद थे, 500 दिन से भी ज़्यादा। आप इंडिया में देख लो, एक साल तो कम्प्लीटली बंद रहे, उससे बाद भी बंद होते रहे, खुलते रहे, बंद होते रहे, खुलते रहे। तो जब स्कूल ही बंद हो जाएंगे तो बच्चों को एजुकेशन कैसे मिलेगी? तो जो लर्निंग थी बच्चों की वो 50% से भी ज़्यादा कम हो गई कोविड नाइन्टीन के दौरान। अब सोचिए देखिए, कोविड नाइन्टीन में जिन बच्चों को एजुकेशन नहीं मिला, कोविड नाइन्टीन में जिन बच्चों का एजुकेशन लेवल डाउन चला गया, तो क्या आने वाले फ्यूचर में उनको प्रॉपर तरीके से जॉब्स मिलेगी? मतलब ये मान के चलिए जो एक एवरेज स्टूडेंट था पेंडेमिक से पहले, अब वो पुअर फैमिली से बिलोंग करता है। अब पेंडेमिक के दौरान उसके पास मोबाइल फ़ोन नहीं है, उसके पास नेटवर्क नहीं है, तो पहले वो एवरेज स्टूडेंट हुआ करता था, अभी वो बिलो एवरेज चला गया बेचारा। तो बिलो एवरेज स्टूडेंट को आपको पता ही है आजकल सोसाइटी में क्या हालत है, कोई नौकरी नहीं मिलती, जॉब्स नहीं मिलती, तो उसकी तो फ्यूचर अर्निंग के ऊपर डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ गया। तो फ्यूचर जनरेशन खराब हो गई भाई, प्रेजेंट तो छोड़िए, फ्यूचर जनरेशन खराब हो गई। तो इसीलिए सरकार को इंटरवेंशन करना ज़रूरी है, सिंपल तरीके से और लो कॉस्ट एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जानी चाहिए। प्रॉपर तरीके से डिज़ाइन करिए, इम्प्लीमेंटेशन करिए, ये सारी चीज़ें, लिटरेसी बढ़ाइए, न्यूमरेसी बढ़ाइए। कई सारे स्टेट के अंदर कई सारे स्टेप लिए गए हैं, जैसे बांग्लादेश के अंदर उन्होंने क्या किया है, जो नर्सरी प्री स्कूल जो एजुकेशन होती है वहाँ पे बच्चों को थोड़ा सा छः महीने एक्स्ट्रा दे दिए गए, बच्चों को दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ाया जाता है। तमिलनाडु के अंदर भी उन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा जुगाड़ लगाया है कि छः महीने की बच्चों को एक्स्ट्रा क्लास दी गई है। इससे क्या होगा, जो लर्निंग गैप आ गया था वो शायद अब दूर हो जाएगा, है ना। कुछ ट्यूशन प्रोग्राम वगैरह जो फ़ोन पे चलाए गए हैं, उड़ीसा वगैरह में भी चलाए गए हैं, बच्चों को ट्यूशन दी जाती है फ़ोन के द्वारा, वीडियो कॉल कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। इससे कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट तो आ रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें लार्ज स्केल पे इंप्लीमेंट होनी चाहिए भाई, तभी काम चलेगा। वर्ल्ड बैंक ने भी अभी एक रिपोर्ट निकाली थी, collapse the recovery, how COVID nineteen eroded human capital and what to do. तो उसमें भी उन्होंने यही चीज़ बोली है कि जो यंग लोग हैं उनके ऊपर बहुत इंपैक्ट हुआ है, उनकी हेल्थ हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे स्किल हो, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा बेटर करने की ज़रूरत है। डेटा वेटा यूज़ करिए, ठीक है। तो क्राइसिस तो अनप्रिडिक्टेबल होते हैं भाई, फ्यूचर हम आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। कोविड नाइन्टीन को किसने प्रेडिक्ट किया था यार, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, मौज मस्ती कर रहे थे सब लोग, लेकिन जो हालत ख़राब हुई वो सबने देखा।
और फ्यूचर में और भी कोई आ सकता है, क्राइ-, अ, कोई कोविड, कोविड की जैसा कुछ और आ सकता है, तो वी कैन नॉट प्रिडिक्ट एक्चुअली। तो भाई क्राइसिस आए उससे पहले ही अपना जुगाड़ करिए ना आप लोग, अपनी जो ह्यूमन कैपिटल है पहले बना के रखिए ताकि बाद में वो नौबत ही ना आए। तो यही इन्होंने कहा है कि भाई ये जो रेजिलियंसी है आप उसको पहले ही मेंटेन करो, थोड़ा सा फंडिंग वंडिंग बढ़ाओ यार, ठीक है, ऐसे कैसे काम चलेगा, फालतू के खर्चे कम करो, करप्शन कम करो, लीकेज कम करो, और उसको जो है आप एजुकेशन पे खर्चा करिए, हेल्थ के ऊपर खर्चा करिए, ताकि फ्यूचर में इस तरह का कोई अगर नौबत आती है तो इतनी हालत ख़राब ना हो, ठीक है। हालांकि क्राइसिस जब इस तरह का कोई आता है तो सब कोई बच नहीं सकते, लेकिन इम्पैक्ट तो कम कर ही सकते हैं कम से कम, ठीक है। तो ये कुछ आर्टिकल के अंदर कहा गया है। तो आज के लिए इतना ही था बच्चों, आई होप आपको मज़ा आया होगा। Thank you very much, all the best and जय हिंद।